दोस्तों, अगर आप भी इंडसइंड बैंक की credit card को घर बैठे अप्लाई करना चाहते हैं तो भाई साहब आप सही वीडियोज के ऊपर पहुंच चुके हैं। सबसे पहले यहाँ पे आप लाइव प्रूफ के तौर पे डिस्प्ले पे देख सकते हैं कि मैं इंडसइंड बैंक की credit card को अप्लाई किया था, मेरा एप्लीकेशन यहाँ पे सक्सेसफुल सबमिट हो चुका है। और भाई साहब मुझे यहाँ पे वीडियो केवाईसी की लिंक भी मिल चुका है। मैं वीडियो केवाईसी जैसे ही कंप्लीट किया हूँ उसके तीन से चार दिन के बाद मेरे एड्रेस पे बाई पोस्ट के माध्यम से एक credit card कंप्लीट रिसीव हो चुका है। अब देखो भाई साहब, इंडसइंड बैंक की credit card लेने के लिए अभी एक तरह से बहुत ही तगड़ी अपॉर्चुनिटी है। ये चीजें मैं क्यों बोल रहा हूँ, तो आप सभी लोग जानते हैं कि अगले महीने यहाँ पे सेल ही सेल आने वाले हैं, यानी big billion sale, Dussehra sale, Diwali sale. और भाई साहब आप सभी लोगों को पता है कि पूरे साल में सबसे ज्यादा credit card की अप्रूवल जो है फेस्टिवल सीजन में ही मिलता है, जो कि गई अगले महीने यहाँ पे आने वाला है। और बैंक ये चाहता है कि फेस्टिवल सीजन से 10 से 15 दिन पहले मेरा credit card यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा आउट हो, ताकि फेस्टिवल सीजन में जो है कस्टमर इस credit card को यूज करके किसी भी प्रकार की प्रोडक्ट खरीदे या फिर इस credit card को यूज करके किसी भी प्रकार की प्रोडक्ट को ईएमआई के ऊपर कंप्लीट परचेज करें। इससे यहाँ पे बैंक को बहुत ही तगड़ी मात्रा में बेनिफिट होता है। और भाई साहब दूसरी सबसे तगड़ी अपॉर्चुनिटी ये है कि ये credit card आपको बिल्कुल LifeTime फ्री मिल रहा है। तो भाई साहब अगर आपको भी इंडसइंड बैंक की credit card को लेना है तो आप इस वीडियो को पांच मिनट कंप्लीट वॉच कीजिए। इस वीडियो के अंदर मैंने कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर किया है जिसको अगर आप अपनी कार्ड को अप्लाई करते टाइम इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ पे 100% उम्मीद है कि आपकी credit card जो है कंप्लीट अप्रूव्ड हो जाएगा। अब देखो भाई साहब, इस credit card को अप्लाई करने से पहले थोड़ी सी टाइम निकाल करके हम इस credit card की बेनिफिट के बारे में बता दें। तो भाई साहब इस credit card को यूज करके आप जो है इंटरनेशनल और डोमेस्टिक दोनों लॉन्ज एक्सेस बिल्कुल फ्री में ले सकते हैं। इसके अलावा भाई साहब इस credit card से अगर एक सौ रुपया आप स्पेंड करते हैं तो आपको सिक्स रिवार्ड पॉइंट्स की फैसिलिटी मिल जाती है। इसके अलावा भाई साहब इस credit card को यूज करके अगर आप जो है मूवी टिकट को कंप्लीट बुक करते हैं बुक माई शो से, तो यहाँ पे आपको पांच सौ रुपये की मूवी टिकट बिल्कुल फ्री में देखने को मिल जाता है। इसके अलावा भाई साहब इस credit card को अगर आप जो है इंडिया से बाहर यूज करते हैं तो भाई साहब उस पर जो भी यहाँ पे चार्जेस लगता है उस पर डेढ़ परसेंट यहाँ पे कंप्लीट इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाता है आपको। साथ में भाई साहब ये credit card आपको रुपये वेरिएंट में भी इशू किया जाता है, जिसे डायरेक्टली आप जो है यूपीआई से लिंक करके आप अपने कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा ये credit card आपको बिल्कुल LifeTime फ्री मिल जाता है। तो भाई साहब बेनिफिट तो आपको इस credit card के साथ भर भर के मिलता है। अब चलिए भाई साहब इस credit card को complete live F T by F T apply से लेकर के वीडियो केवाईसी तक की प्रोसेस और वीडियो केवाईसी से लेकर के कार्ड अप्रूवल तक की प्रोसेस मैं कंप्लीट आपको एफ टी बाई एफ टी करके दिखा देता हूं। अब देखो भाई साहब इंडसइंड बैंक की credit card को अप्लाई करने के लिए डायरेक्टली आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है। आप उस लिंक के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे आप जो है इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे पहुंच जाएंगे, जहां पे इस credit card से रिलेटेड यहाँ पे सारी चीजें कंप्लीट बताया गया है। अब देखो भाई साहब यहाँ पे ऊपर सबसे पहले आपसे आपकी कुछ डिटेल्स मांगी जाती है, जिसे सबसे पहले आपसे आपकी पिन कार्ड की नंबर मांगी जा रही है। तो भाई साहब आपकी जो भी पिन कार्ड की नंबर होगी आप इस बॉक्स में कंप्लीट फिल करेंगे।
इसके बाद यहाँ पे आपसे आपकी मोबाइल नंबर मांगी जा रही है तो आप अपनी कंप्लीट यहाँ पे मोबाइल नंबर फिल करेंगे। और भाई साहब यहाँ पे वही मोबाइल नंबर फिल करेंगे जो मोबाइल नंबर आपकी आधार कार्ड, आपकी पैन कार्ड से लिंक है। इसके बाद भाई साहब यहाँ पे आपको एक नेक्स्ट की बटन मिलेगी, आप इसके ऊपर कंप्लीट क्लिक करेंगे। अब देखो भाई साहब, आपने जो भी मोबाइल नंबर फिल किया है उस मोबाइल नंबर पे कंप्लीट ओटीपी पिन सेंड किया जाता है। उस ओटीपी को आप इस बॉक्स में कंप्लीट फिल करेंगे और यहाँ पे वेरीफाई वाले बटन पे कंप्लीट क्लिक कर देंगे। अब देखो यहाँ पे नेक्स्ट पेज में आपको कंप्लीट देखने को मिल रहा है कि hi help us access your eligibility, यानी कि भाई साहब यहाँ पे आपकी एलिजिबिलिटी चेक की जाएगी, आपको अपनी कुछ डिटेल फिल करना है। जैसे सबसे पहले आपकी पैन कार्ड के ऊपर जो भी नेम है आप अपनी फर्स्ट नेम फिल करेंगे, मिडिल नेम फिल करेंगे, आप अपनी लास्ट नेम फिल करेंगे। इसके बाद आपकी पैन कार्ड की कंप्लीट नंबर यहाँ पे देखने को मिल रहा है। आपकी जो भी नेशनलिटी है आपकी पैन कार्ड से ऑटोमेटिक ले ली जाती है। अब भाई साहब यहाँ पे आपको अपनी कंप्लीट जेंडर सेलेक्ट करना है, आप मेल हैं या फिर फीमेल हैं, आप अपने हिसाब से कंप्लीट यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपसे आपकी डेट ऑफ बर्थ पूछी जा रही है, तो भाई साहब आप अपनी date of birth complete fill करेंगे। एम्प्लॉयमेंट टाइप वाले ऑप्शन पे कंप्लीट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे तो आपको बहुत सारी ऑप्शन मिलेगी, जैसे यहाँ पे house person, retired, salaried, self employed, business, self employed, professional और भाई साहब यहाँ पे स्टूडेंट। अब देखो भाई साहब बहुत सारे लोग यहीं पे गलती कर देते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको ध्यान से सुनना है। यहाँ पे अगर आप जो है हाउस पर्सन या फिर रिटायर्ड या फिर स्टूडेंट वाले ऑप्शन को कंप्लीट फिलेक्ट करेंगे तो बैंक समझेगा कि इनके पास एक सोर्स ऑफ इनकम ही नहीं है। तो भाई साहब ऐसे में आपकी एप्लीकेशन को जो है फटाक से रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और भाई साहब वहीं अगर आप जो है एक सैलरीड या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड बिजनेस को यहाँ पे कंप्लीट फिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपके credit card कंप्लीट अप्रूव होने की चांसेस जो है बढ़ जाता है। तो भाई साहब यहाँ पे अगर आप जो है किसी कंपनी एगोड़े में जॉब करते होंगे और वहां पे आपको सैलरी मिलता होगा तो उस कंडीशन में यहाँ पे आप जो है सैलरी फिलेक्ट करेंगे। अगर आपकी खुद की कोई बिजनेस होगी या फिर आपकी छोटा मोटा कोई दुकान एगोड़े भी है तो यहाँ पे आप जो है सेल्फ एम्प्लॉयड बिजनेस वाले ऑप्शन को कंप्लीट सिलेक्ट करके आप जो है इंडसइंड बैंक से credit card बहुत ही आसानी से ले सकते हैं। इसके बाद हमसे हमारी ईमेल आईडी पूछी जा रही है, तो भाई साहब यहाँ पे आपकी जो भी ईमेल आईडी एक्टिव होगा उस ईमेल आईडी को कंप्लीट फिल करेंगे। इसके नीचे करंट पिन कोड पूछी जा रही है, तो आपकी एरिया की जो भी पिन कोड होगी आप अपनी कंप्लीट पिन कोड फिल करेंगे। इसके बाद आपसे आपकी मंथली इनकम पूछी जा रही है, तो यहाँ पे आप मंथली इनकम वाले ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे एक स्लैब्स देखने को मिलता है। जैसे अगर आपकी मंथली इनकम बीस हजार से कम है तो यहाँ पे आप फर्स्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। अगर आपकी मंथली इनकम बीस हजार से लेकर करके पचास हजार के बीच में है तो यहाँ पे सेकंड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। और भाई साहब यहाँ पे आपसे नीचे पूछी जा रही है कि आपको इस कार्ड को अप्लाई करते टाइम इंडसइंड बैंक की ब्रांच गुड़े की कोई भी एक्टिविटी यहाँ पे आपकी हेल्प कर रहा है तो आप इसे कंप्लीट नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। आपको एक टर्म एंड कंडीशन की बॉक्स मिलेगी, आप इसके ऊपर कंप्लीट टिक करेंगे और यहाँ पे आप नेक्स्ट वाले बटन पे कंप्लीट क्लिक कर देंगे। अब देखो भाई साहब इस पेज पे आपसे आपकी आधार कार्ड की नंबर मांगी जा रही है, तो भाई साहब यहाँ पे आप अपनी आधार कार्ड की कंप्लीट नंबर फिल करेंगे और यहाँ पे नेक्स्ट वाले बटन पे कंप्लीट क्लिक करेंगे। अब देखिए गई आपकी आधार कार्ड से जो भी आपकी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस मोबाइल नंबर पे कंप्लीट एक सिक्स डिजिट की ओटीपी पिन सेंड किया जाता है।
तो उस ओटीपी को कंप्लीट यहाँ पे फिल करेंगे और वेरीफाई वाले बटन पे कंप्लीट क्लिक कर देंगे। अब देखो भाई साहब, कंफर्म your address details, यानी कि भाई यहाँ पे आपकी आधार कार्ड से आपकी जो भी एड्रेस है यहाँ पे कंप्लीट ले लिया जाता है। अब इसी एड्रेस पे अगर आप जो है अपनी कार्ड को डिलीवर करना चाहते हैं तो यहाँ पे एस वाले बटन पे क्लिक करेंगे, या फिर अगर आप जो है इस एड्रेस पे नहीं, आप किसी दूसरे एड्रेस पे आप अपने कार्ड को डिलीवर करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप नो वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे आप जो है इस एड्रेस को भी कंप्लीट एडिट कर सकते हैं। दोस्तों मेरी एड्रेस जो है सही है तो यहाँ पे हम एस वाले बटन पे कंप्लीट क्लिक करते हैं। अब देखो यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है कि just one more step on the offer, यानी कि भाई साहब यहाँ पे आपको एक स्टेप और ही कंप्लीट करना होता है। उसके बाद यहाँ पे आपको बता दिया जाता है कि आप इंडसइंड बैंक की कौन सी credit card के लिए एलिजिबल हो। तो सबसे पहले यहाँ पे हमसे हमारी कंपनी की नेम पूछी जा रही है, तो भाई साहब मैं अपनी कंप्लीट यहाँ पे कंपनी की नेम फिल करेंगे। इसके बाद यहाँ पे हमसे ऑर्गेनाइजेशन टाइप में पूछी जा रही है कि आपकी कंपनी जो है किस टाइप की है, प्राइवेट लिमिटेड है, पब्लिक लिमिटेड है या फिर गवर्नमेंट सेक्टर की है, तो आप अपने हिसाब से इसे कंप्लीट सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे इंडस्ट्री टाइप की ऑप्शन मिलेगी, यानी कि भाई साहब आप जो है इंडस्ट्री के अंदर किस टाइप की यहाँ पे जॉब करते हो उसे कंप्लीट फिल करना होगा। इसके बाद यहाँ पे work address line one two three में आप अपनी कंप्लीट वर्क एड्रेस फिल करेंगे, यानी कि भाई साहब आपकी कंपनी की जो भी एड्रेस होगी उस एड्रेस को यहाँ पे कंप्लीट फिल करेंगे। अगर आपके पास कंपनी की एड्रेस नहीं है तो भाई साहब उस केस में आप जो है आप अपनी घर के ही एड्रेस फिल करके यहाँ पे कंप्लीट आप जो है कार्ड अप्लाई कर सकते हैं। आपसे आपकी ऑफिस की ईमेल आईडी पूछी जा रही है, तो अगर आपके पास आपकी ऑफिस की ईमेल आईडी है तो इसे कंप्लीट फिल करेंगे, या फिर आप अपनी पर्सनल ईमेल आईडी भी फिल कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे डेसिग्नेशन पूछी जा रही है, तो मैं कंप्लीट यहाँ पे एक्यूटिव सिलेक्ट कर लिया हूँ। यहाँ पे हमसे पूछी जा रही है प्रेफर्ड कम्युनिकेशन एड्रेस, यानी कि भाई साहब आप कौन सी एड्रेस पे आप अपनी कार्ड को कंप्लीट डिलीवर करना चाहते हो। तो भाई साहब यहाँ पे आप अपने हिसाब से कंप्लीट सिलेक्ट कर लेंगे। आप जिस भी एड्रेस को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे उसी एड्रेस पे आपकी कार्ड जो है कंप्लीट डिलीवर्ड होता है। इसके बाद यहाँ पे आप नेक्स्ट वाले बटन पे कंप्लीट क्लिक करेंगे। अब देखो भाई साहब आप इंडसइंड बैंक की जिस भी credit card के लिए एलिजिबल होंगे यहाँ पे आपको कंप्लीट देखने को मिलेगा। जैसे भाई साहब यहाँ पे आप देख सकते हो मुझे जो है तीन credit card यहाँ पे कंप्लीट ऑफर कर दिया गया है। पहला यहाँ पे इंडसइंड बैंक की लीजेंड वीजा credit card, जिस credit card की यहाँ पे लिमिट आप देख सकते हो एक लाख पैंसठ हजार रुपया है। और भाई साहब ये credit card मुझे बिल्कुल फ्री मिल रहा है, यानी कि इस credit card की चार्जेस हमको पे नहीं करना होता है। और भाई साहब इस credit card की जो भी बेनिफिट है यहाँ पे आपको कंप्लीट देखने को मिल जाता है। और भाई साहब इस पेज को स्क्रॉल के नीचे आओगे, यहाँ पे आप देख सकते हो मुझे जो है इंडसइंड बैंक की और is credit card complete देखने को मिल जाता है, जिस credit card को मैंने कंप्लीट लिया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हो क्रेडिट फी बिल्कुल फ्री है। और भाई साहब इस credit card की भी लिमिट यहाँ पे एक लाख पैंसठ हजार रुपया है। फाइनली गाइस मुझे इसी credit card को लेना है, मुझे यही credit card की टारगेट है। तो यहाँ पे हम जो है गेट now वाले ऑप्शन पे कंप्लीट क्लिक करेंगे। अब देखो भाई साहब यहाँ पे फ्यू डिटेल्स आपको जो है कंप्लीट करना होगा इस एप्लीकेशन को फाइनल करने के लिए। सबसे पहले यहाँ पे आपसे जो है इम्पोजिंग नेम पूछी जा रही है। अब बहुत सारे लोग यहीं पे कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन भाई साहब आपको अपनी credit card के ऊपर जो भी नेम को प्रिंट कराना है उस नेम को कंप्लीट यहाँ पे आप फिल करेंगे।
इसके बाद आपसे आपकी मैरिटल स्टेटस पूछी जा रही है। इसके नीचे आपसे आपकी मदर्स की नेम, आपसे आपकी फादर्स की नेम पूछी जा रही है, तो आप इसे कंप्लीट सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे आपसे पूछी जा रही है कि आप जो है एड ऑन कार्ड लेना चाहते हैं, तो फाइनली आप जो है नो सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे नेक्स्ट वाले बटन पे कंप्लीट क्लिक कर देंगे। अब देखो भाई साहब, यहाँ पे आपको एक पीडीएफ देखने को मिलेगा और भाई साहब इस पीडीएफ के अंदर डोमेस्टिक और इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन को यहाँ पे कंप्लीट कस्टमाइज करने को आपको मिलेगा। तो भाई साहब यहाँ पे आप देख सकते हो हम जो है डोमेस्टिक के अंदर एटीएम और पीओएस के ऊपर कंप्लीट यहाँ पे टिक कर दिए हैं। अब देखो यहाँ पे नीचे आपको कंप्लीट मोबाइल नंबर देखने को मिल रहा है। अब भाई साहब यहाँ पे आपको ये ध्यान में रहे कि आपकी मोबाइल नंबर यहाँ पे बिल्कुल सही होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन की एक बॉक्स मिलेगी, आप इसके ऊपर कंप्लीट टिक करेंगे और यहाँ पे गेट ओटीपी वाले बटन पे कंप्लीट क्लिक कर देंगे। अब देखिए गाइस, आपने जो भी मोबाइल नंबर फिल किए होंगे उस मोबाइल नंबर पे कंप्लीट ओटीपी पिन सेंड किया जाएगा, उस ओटीपी को कंप्लीट फिल करेंगे और यहाँ पे वेरीफाई ओटीपी वाले बटन पे कंप्लीट क्लिक कर देंगे। अब देखो भाई साहब, यहाँ पे आप जो है लास्ट स्टेप में कंप्लीट पहुंच गए हैं। अब भाई साहब आपको इस credit card को लेने के लिए फाइनली गाइस आपको जो है यहाँ पे कंप्लीट वीडियो केवाईसी करना है। वीडियो केवाईसी कंप्लीट करने के लिए यहाँ पे प्रोसीड फॉर वीडियो केवाईसी वाले बटन पे क्लिक करेंगे। लेकिन भाई साहब इसके ऊपर क्लिक करने से पहले सबसे पहले आपके पास पैन कार्ड और आधार कार्ड आपकी ओरिजिनल वाला आपके पास होना चाहिए। साथ में भाई साहब आपके पास एक व्हाइट पेपर और यहाँ पे ब्लू पेन होना चाहिए, क्योंकि भाई साहब यहाँ पे आपकी सिग्नेचर एक वेरीफाई किया जाता है। उसके बाद यहाँ पे आप जो है प्रोसीड फॉर वीडियो केवाईसी वाले बटन पे कंप्लीट क्लिक करेंगे। अब देखो भाई साहब यहाँ पे आपसे परमिशन एक मांगी जाएगी, तो आप अपनी परमिशन को कंप्लीट अलाउ करेंगे। और भाई साहब इंडसइंड बैंक की एक एजेंट के साथ यहाँ पे आपकी जो है कॉल कनेक्ट होती है, वहां पे सबसे पहले आपसे कुछ डिटेल्स वगैरह पूछी जाती है। उसके बाद यहाँ पे आपसे आपकी आधार कार्ड, आपकी आपको अपनी पैन कार्ड को कैमरे के माध्यम से कंप्लीट वेरीफाई करना होता है। उसके बाद भाई साहब एक व्हाइट पेपर पे ब्लू पेन से यहाँ पे कंप्लीट लाइव सिग्नेचर करके आपको अपनी सिग्नेचर को कंप्लीट वेरीफाई करना होता है। और भाई साहब आपकी credit card से रिलेटेड अगर आपके अंदर किसी भी प्रकार की डाउट है तो यहाँ पे आप जो है पूछ सकते हैं, आपको कंप्लीट यहाँ पे जवाब मिल जाएगा। तो भाई साहब बिल्कुल बेसिक प्रोसेस के अंदर आपकी वीडियो केवाईसी जो है कंप्लीट होता है और यहाँ पे आपको thank you की इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब देखो भाई आपकी वीडियो केवाईसी जैसे ही कंप्लीट होता है, छह से सात दिन के अंदर में आपके एड्रेस पे बाई पोस्ट के माध्यम से एक credit card जो है कंप्लीट डिलीवर्ड हो जाता है। हालांकि दोस्तों यहाँ पे इंस्टेंट एक से दो घंटे के अंदर में बता दिया जाता है कि आप credit card के लिए एलिजिबल हो या फिर नहीं हो। अगर आप credit card के लिए एलिजिबल होंगे तो आपकी ईमेल आईडी के ऊपर आपकी virtual credit card complete instant देखने को मिल जाता है। इसलिए मैंने बताया है कि आपने जो भी ईमेल आईडी फिल किया है वे ईमेल आईडी कंप्लीट एक्टिव होना चाहिए, क्योंकि गाइस आपकी वर्चुअल credit card आपकी ईमेल आईडी के ऊपर ही कंप्लीट देखने को मिलता है। तो भाई साहब जाइए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने ऑलरेडी लिंक दे रखा है, वहां से आप credit card को अप्लाई कीजिए।